So thank you all for joining the live session. आप में से जो लोग बाद में इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं और सोच रहे हैं कि Live Session कैसे ज्वाइन करें, ये अपना टेलीग्राम चैनल है। इसका लिंक आपको जो भी वीडियो आप देख रहे हैं उसके डिस्क्रिप्शन में लास्ट में मिल जाएगा। उससे आप ये Live Session मतलब ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो और यहाँ पर ये लिंक सेंड करता हूँ मैं। ना सिर्फ मैं टेलीग्राम पर ही Live Session का जो लिंक है वो सेंड करता हूँ, इसलिए आपको ना ट्विटर पे ना यूट्यूब पे कहीं और मिलेगा। तो अगर Live Session अटेंड करना चाहते हैं तो ये चैनल ज्वाइन करना मस्ट रहेगा, ताकि आप क्यूरीज अपनी सीधा मुझसे यहाँ पे पूछ सकें। ना ये सेशन का टॉपिक क्या है आज का? आज का टॉपिक रहेगा हमारा मार्केट का साइकिल। क्या होता है मार्केट का साइकिल, कैसे उसे स्टडी करते हैं, जो बेसिक कंसेप्ट है अपना Elliott Wave पर। बहुत बेसिक सा एक सवाल होता है कई ट्रेडर्स का कि मार्केट का जो साइकिल होता है वही समझ में नहीं आता। अब मुझे एक बात बताओ कि जैसे आज का मार्केट अगर हम रेफरेंस के लिए लें तो कईयों को यही नहीं मालूम है कि यहाँ से 400 पॉइंट या 500 पॉइंट मार्केट किस तरह से ऊपर गया हुआ है। नाउ अगर बेसिक Elliott Wave भी नहीं आती है तो आप क्या करोगे, कुछ और मेथड्स पे अपनी जो लाइक मार्केट को एनालाइज करने की पॉसिबिलिटीज़ हैं वो देखोगे, और उसमें आप चाहे सपोर्ट रेजिस्टेंस ले लो, सुपर ट्रेंड ले लो, कोई भी सुपर ट्रेंड आपको नहीं बताएगा कि ये वाला जो ग्रीन हुआ है ये वाला सुपर ट्रेंड 400 पॉइंट जाएगा, ये वाला जो सुपर ट्रेंड ग्रीन हुआ है इसमें आपका एसएल जाएगा, कोई नहीं बताएगा, ना ही आपका सपोर्ट रेजिस्टेंस काम करेगा। अगर मार्केट यहाँ पर है और आप सोच रहे हैं कि मार्केट चलिए मैं लेवल तो ढूंढ लेता हूँ, लेकिन क्या होगा कि लेवल तो ढूंढ लेता हूँ, लेकिन यहाँ पर जब मार्केट आएगा और ऊपर जब जाएगा तो मार्केट में अच्छा ये एक रेजिस्टेंस है, फिर एक ये रेजिस्टेंस है, फिर एक ये रेजिस्टेंस है और फिर एक ये रेजिस्टेंस है। इवेंचुअली आपको क्या पता चलेगा यहाँ पर कि मोस्टली यहाँ पर अगर हार्डली देखें तो एक यही रेजिस्टेंस काम किया है, और वो रेजिस्टेंस अगर आप नोट करें, आपको यहाँ कौन बताएगा कि आ, ये जो पीस है यहाँ पर या ये जो स्ट्रक्चर है यहाँ पर कौन बताएगा कि ये वाला रेजिस्टेंस चलने वाला है या फिर ये जो रेजिस्टेंस है जो यहाँ पर दिख रहा है यही वाला रेजिस्टेंस चलेगा, या फिर यहाँ से जो बाइंग आएगी, जो मेजर सेल ऑफ रहेगा वो यहाँ से आएगा। ये सिर्फ आपको Wave Analysis में पता चल सकता है, क्योंकि यहाँ पर जैसा हमने लास्ट सेशन में डिस्कस किया है, यहाँ पे कंसोलिडेशन भी कवर होता है और मोटिव वेव भी कवर होती है, और प्लस कौन सा कंसोलिडेशन कहाँ तक जा सकता है। जैसे कि यहाँ पर ये जो सपोर्ट बनेगा, बहुत सारे यहाँ पे ट्रेडर्स जो हैं वो सपोर्ट तो ढूंढ लेंगे, पर ये वाला जो सपोर्ट बनेगा वो कहाँ तक रन करेगा ये कौन बताएगा? The answer is wave analysis. कैसे, कैसे पता चलेगा? ये तो हवा हवाई बात हो गई, राइट। तो इसको प्रूव करने के लिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि आज के स्नैपशॉट्स में, जैसे Banknifty का स्नैपशॉट ले लो। Banknifty में आप जो आ, कल मैंने एक वीडियो भेजा था जो वीकली अपडेट में इन डेप्थ करता हूँ, ये जो ग्रीन बक्सा आप देख रहे हैं, आपको लगेगा कि आज डिस्कस किया, ये हमने कल डिस्कस किया है, और सेम ये लेवल भी हमने कल डिस्कस किया है। I think ये उसका स्नैपशॉट है। सो, ये रहा आपका स्नैपशॉट, और ये वीडियो कौन सा है, ये आप इसी टेलीग्राम चैनल में अगर ये वाला वीडियो देखेंगे तो ये वाले वीडियो में हमने ये सेशन या फिर ये जो Banknifty है वन आवर पर, ये रहा ग्रीन बॉक्स और ये रहा आपका 603 का लेवल जो आज आपने देखा है। इसके अलावा Banknifty 25 सितंबर आज के सेशन में क्या डिस्कस किया है, ये एंटिसिपेशन देखो ज़रा, इसके अलावा कोई सेटअप नहीं है वहाँ पर। सो ये कौन बताएगा कि आपको ये जो वेव है यहाँ से बाइंग जो होगी वो इस तरह से निकल सकती है, only the wave analysis. So scenarios wise जो एंटिसिपेशन है यहाँ पर, ये सब आपको तब पता चलेगा। ये तो आई थिंक एक एडवांस एनालिसिस हो गई, बट मार्केट का जो साइकिल है कंसोलिडेशन एंड द मोटिव, तो वही टॉपिक पे हम लोग आज डिस्कस करेंगे कि किस हिसाब से यहाँ पर सिनारियोज आप लोग एंटिसिपेट कर सकते हैं। कि क्वेश्चन है या क्यूरी है कि what is the market cycle, so let's discuss. So market का जो साइकिल है वो है proper nature of the market, मतलब कि क्या, जैसे मूविंग एवरेज हो गया, अगेन कौन सा चलेगा कौन सा नहीं चलेगा ये एक प्रॉब्लम है। सपोर्ट रेजिस्टेंस हो गए, कौन सा कौन सा कौन सा, उसमें भी ये प्रॉब्लम है। तो प्रॉपर नेचर मतलब कि सपोर्ट रेजिस्टेंस साइडवेज मार्केट में ज़्यादा अच्छे काम करते हैं, मूविंग एवरेज, सुपर ट्रेंड या ये जो इंडिकेटर्स हैं जो स्पेशली लैगिंग इंडिकेटर हैं वो आपके ट्रेंडी मार्केट में ज़्यादा अच्छे काम करते हैं। पर proper nature of the market क्या होता है, proper nature of the market कि मार्केट ट्रेंडी भी होता है और मार्केट कंसोलिडेशन फेज में भी होता है। तो ये जो आप देख रहे हो पूरा, मतलब कि इसके बाद मार्केट मोटिव, फिर कंसोलिडेशन, इसके बाद क्या होता है, इसके बाद नेक्स्ट मोटिव होता है, देन नेक्स्ट कंसोलिडेशन होता है, राइट। यही प्रोसेस रिपीट होती है। तो मोटिव है और कंसोलिडेशन है, इन दोनों का combination he proper nature of the market होती है। मतलब कि इसमें अगर आप इधर देखेंगे, so consolidation and the motive, market की जो कंप्लीट साइकिल है उसमें एक मोटिव और आपकी एक कंसोलिडेशन फेज होती है, और उसी को स्टडी करते हैं Wave Analysis में, जिसमें अगला अगर आप टॉपिक हम डिस्कस करें तो इसका अगला पॉइंट रहेगा मोटिव वेव्स क्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बन जाता है। सो बेसिक से अगर आप एंटिसिपेशन देखें, जो पहली वेव है ये आप गांठ बांध दीजिए कि जो भी पैटर्न या जो भी स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं वो स्टार्ट होगा हमेशा मोटिव वेव से और एंड होगा हमेशा मोटिव वेव से। मतलब अब वो कुछ भी हो, चाहे वो करेक्शन हो, करेक्शन में आप एबीसी लेते हो, राइट, तो करेक्शन में जो पहला वेव होगा वो नेक्स्ट जो साइकिल है उसका मोटिव रहेगा, अनटिल और unless it's not a flat. So एक मैं बेसिक कंसेप्ट बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि एडवांस जब हो जाओगे तो थोड़ा बहुत ट्वीक आपको करना होता है, but every pattern, every structure start with the motive wave, ends with the motive wave और completes with the motive wave. इन दोनों को कंबाइन करने वाला जो एक फैक्टर होता है मार्केट, ऐसा तो नहीं कि एक कैंडल यहाँ है या फिर एक स्ट्रक्चर यहाँ, फिर गैप आ गया, फिर यहाँ आ गया, राइट, साइडवेज गैप, मतलब जो डाटा में आपका गैप होता है ना, कि जैसे अब यहाँ से हम लोग इसको देखें राइट। सो ये जो सिनारियोज यहाँ से देखें तो जब ये पीस यहाँ से यहाँ तक बना है तो ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पर अपना पीस ये बना हुआ है। ड्राइंग्स को Live Session में ही क्या होता है, आई थिंक मॉर्निंग सेशन में तो बहुत अच्छा काम करती है, <laughs> राइट। चलिए, सो मैं क्या बोल रहा था कि यहाँ से लेके सीधा पीस यहाँ तक दिख रहा है, फिर बीच में गैप तो नहीं है, फिर नेक्स्ट पीस है कि यहाँ पर गैप दिख रहा है आपको, नहीं दिख रहा ना। तो मार्केट को कंबाइन करने वाला जो है मोटिव, और वो कंबाइन होता है करेक्शन से, और फिर आता है आपका नेक्स्ट पीस जो एंड होता है या स्टार्ट होता है आपके मोटिव वेव से। मोटिव वेव में क्या सिनारियोज होते हैं, आपकी पाँच वेव होती हैं बेसिक। सो बेसिक जो मोटिव है Elliott Wave के हिसाब से उसमें आपकी पाँच वेव रहेंगी। इसको लेबलिंग अगर आपने करनी है तो ऐसा कुछ दिखता है ये। इसके जो एंटिसिपेशन है आप चाहें तो इसे वन टू थ्री फोर फाइव ये कर सकते हैं, ये आपका एक मोटिव कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद अगर आप जो नेक्स्ट फेज देखेंगे यहाँ पर तीसरा जो एंटिसिपेशन रहेगा या तीसरा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा करेक्टिव वेव का। तो जब भी आपका मोटिव कंप्लीट होगा, राइट, सो मोटिव जब भी आपका कंप्लीट हो रहा है, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आपको तीन वेव की करेक्शन होगी। ये टॉपिक पर भी आप गांठ बांध लो कि जो भी करेक्शन आप देख रहे हो वो मिनिमम आपकी तीन वेव की होनी ही होनी है। कोई भी ऐसा करेक्शन नहीं होगा जिसमें सिर्फ दो वेव हैं, राइट। मिनिमम तीन होंगी, मैक्सिमम फिर डिपेंड करता है कि आपकी पैटर्न की अंडरस्टैंडिंग पर, बट आई थिंक हम जितना भी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है उसे हम पाँच वेव में तोड़ने की कोशिश करते हैं, या पाँच वेव की करेक्शन, जैसे कि W X Y X Z हो गया तो कितने हैं, W X Y X Z one two three four five, ऐसा ही है ना। तो ये ज़रूरत क्या पड़ गई इसकी, इसके इसमें चाहते तो इसमें भी, इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है, ये भी करेक्शन है, तो चाहते तो नौ दस पैटर्न कर सकते थे, पर क्योंकि इतना ह्यूमन उसको अंडरस्टैंडिंग इतना ईजी नहीं होता है तो उसको सिंप्लीफाई करने के लिए हम पाँच वेव में उसको तोड़ने की कोशिश करते हैं। बट पाँच में तोड़ेंगे आप वो तब जब आपको एक्सटेंडेड करेक्शन वहाँ दिखेगी, पर जो बेसिक करेक्शन है वो ए बी सी या तीन वेव की ही होती है, और इसे आप इंडिकेट या डोनेट करोगे अल्फ़ाबेटिकली, मतलब कि मोटिव को आप अल्फ़ाबेट से इंडिकेट नहीं कर सकते और करेक्शन को आप लाइक नंबर जो होता है उससे इंडिकेट नहीं कर सकते। कर देंगे तो क्या हो जाएगा भाई, कुछ नहीं होगा, बस ये है कि इससे अंडरस्टैंडिंग आपकी बनी रहेगी, ताकि जब आप चार्ट्स पर स्टडी करोगे तो आपको पता है कि अगर वन टू थ्री आप वहाँ पे स्टडी कर रहे हो तो ये मोटिव है, ए बी सी अगर करेक्शन कर रहे हो, लाइक ए बी सी देख रहे हो तो ये करेक्शन है। अदरवाइज आप मिक्स एंड मैच करोगे तो आपको खुद पता नहीं होगा कि ये वन टू थ्री जो है ये मोटिव है या फिर ये लेट से वन टू थ्री फोर फाइव कर दिया, जबकि वो होना था करेक्टिव, वहाँ पे W X Y X Z आना था, तो वहाँ पे नंबर इसलिए नहीं डाल सकते क्योंकि डायरेक्शन ही चेंज हो जाएगा। अगर सपोज करो जैसे आपका एक मोटिव है one two three four five, let से उसके बाद पाँच वेव की आपकी करेक्शन आती है, तो इसे वन टू थ्री फोर फाइव क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि द मोमेंट आप इसे वन टू थ्री और फोर और फाइव करेंगे तो आप ये डायरेक्शन देख रहे हैं, जबकि मार्केट का जो साइकिल है वो इसमें है। तो इस वजह से इनको इंटरचेंज नहीं कर सकते, ज़बरदस्ती ना करने की ज़रूरत है और ना उसे वैसे लिखने की एंटिसिपेशन करने से कोई ऐसा एंटिसिपेशन नहीं कि यहाँ वन टू थ्री फोर फाइव कर दोगे तो मार्केट इधर ही जाएगा जिधर आप सोच रहे हो। मार्केट जाएगा तो उधर ही जिधर वो मार्केट का स्ट्रक्चर या जो यहाँ पे पॉसिबिलिटी है पैटर्न की, ये वाला जो मोटिव है वो बना हुआ है, जाना उसे उधर ही, आप यहाँ कुछ भी लिख दो। लेकिन हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए करेक्शन को हम अल्फ़ाबेटिकली देखते हैं और जो मोटिव वेव है उन्हें हम नंबर्स में इंडिकेट करते हैं। So that will be the scenario जो आपके करेक्शन वेव में रहेंगे। करेक्शन किस तरह से दिखेगा, आपके यहाँ पे मोटिव होगा और उसके बाद यहाँ पर ए बी सी की तीन वेव यहाँ पर रहने वाली। कंप्लीट साइकिल की बात करें तो कंप्लीट साइकिल कैसे दिखेगा, ये इस तरह से आपका मार्केट का एक कंप्लीट साइकिल होता है, मतलब कि एक कंप्लीट यहाँ पे मोटिव होता है, उसके बाद उसकी करेक्शन होती है और यहाँ पर ये आपका कहा जाएगा मार्केट ने अपना जो कंप्लीट साइकिल है वो पूरा कर दिया। यहाँ पे एक क्वेश्चन और आ सकता है कि ये जो पीस है छोटे-छोटे, ये भी तो एक मोटिव बनते हैं, और the answer to that question is very that is true. और उस केस में जो हमने अभी कंसेप्ट सीखा है वन टू थ्री फोर फाइव का और उसके बाद ए बी सी का, वो इंटरनल बेसिस पे आप इसमें भी अडाप्ट कर सकते हैं। मतलब कि कैसे, ये तो आपका मेन स्ट्रक्चर या मेन मार्केट का कंप्लीट साइकिल, सो ये अपन ने इंडिकेट करा ऐसे, बट जो इन या इंटरनल फेज है वो अपना यहाँ पर वन टू थ्री, क्योंकि ये भी तो मोटिव बनेगा, four five, right, same case, तो ये सिनारियोज भी बन जाएंगे, ये वाला पीस भी जो है वो मोटिव कराएगा। फिर इसमें आपकी क्या तीन करेक्टिव वेव, ये भी इंटरनल फेज में एक कंप्लीट साइकिल हुआ, फिर ये आपका एक फेज बन गया, फिर आपका ये ए बी सी बना, फिर आपका लास्ट वेव बना। और अब यहाँ पे हंड्रेड डॉलर क्वेश्चन कि यहाँ पर जो नेक्स्ट वेव है करेक्शन की, टेक्निकली तो फिर मार्केट ने ये करना होता है ऐसा, तो ऐसा क्यों नहीं कर रहा है? वो इसलिए, जैसा कि मैंने आपको सेशन के स्टार्ट में कहा था कि कोई भी पैटर्न स्टार्ट होगा मोटिव से और एंड होगा मोटिव से। इसी वजह से रिवर्सल का जो पॉइंट होता है, रिवर्सल का जब पॉइंट आएगा तो वहाँ पे मोटिव वेव आपकी फॉर्मेशन में आएगी, लेकिन उसके बाद करेक्शन नहीं आएगी। वो इसलिए क्योंकि मार्केट का वो एंड पॉइंट है या उस साइकिल का एंड पॉइंट है। सो I hope कि अब आपको समझ में आया हो कि यहाँ पर जो मोटिव आप देख रहे हो वो करेक्ट करके ऊपर क्यों नहीं जाता है। वो इसलिए नहीं जाता है क्योंकि वहाँ पर उसका फेज जो है वो कंप्लीट हो चुका है, right. So these are the एक बारीकी होती है मार्केट में जो आपको पता होनी चाहिए मेरे हिसाब से। सो ये जो कंप्लीट साइकिल आप देख रहे हो, ये इस तरह से आप इंटरनली उसे स्टडी कर सकते हो, और उसे जब आप स्टडी करोगे तो इंटरनली आपको छोटे-छोटे साइकिल में फिर एक लार्जर स्केल बनेगा। बट मेरे हिसाब से ये जो पूरा का पूरा फेज़ आप देखते हो, ये यहाँ से लेके मोटिव और करेक्शन, ये कंप्लीट फेज़ होता है, और उसके बाद आपकी नेक्स्ट एंटिसिपेशन आप कर सकते हो। सो I think ये एक बेसिक है, ऐसा नहीं कि इसमें कल जाके ही आप मार्केट में पूरा जाके बस यही देखो, बट I think एक आपको एक यहाँ से क्या होगा कि पुश मिल जाएगा कि this is the basic concept. So ये बेसिक कंसेप्ट है, क्योंकि एडवांस आप तब बनोगे जब आपको बेसिक पता है। बेसिक में ही गलतियाँ करोगे, बेसिक में ही कन्फ्यूजन है कि कौन सा क्या है, कैसे क्या नहीं होता, कौन सा करेक्ट करता है, कहाँ जाता है, कहाँ रुकता है, तो फिर एडवांस तो आप भूल जाओ, राइट। सो इसी कंसेप्ट पे आपको एक बहुत पॉपुलर स्नैपशॉट आजकल बहुत चल रहा है राइट चैनल पर। सो ये एक स्नैपशॉट है जो हमने 90% की पॉसिबिलिटीज़ के साथ डिस्कस किया है। एक्चुअली इसके पहले मैं आपको स्नैपशॉट दिखा चुका हूँ। सो ये दस बजकर उन्नीस मिनट यहाँ पे टाइम और वो देख सकते हो। सो यहाँ पे जो पॉसिबिलिटीज़ आप देख रहे हो, ये प्रीमियम ग्रुप का स्नैपशॉट है। ये मैंने आपको पब्लिकली अपडेट करा था, तो इस वजह से ये यहाँ पे अपडेट करा था। पर प्रीमियम ग्रुप में यहाँ पर देखो ये टाइम दिख रहा होगा दस बजकर उन्नीस मिनट चवालीस सेकेंड, फोर्टी फोर सेकेंड। दस सेकेंड बाद ही इस वेव की जो पॉसिबिलिटीज़ है वो किस तरह से हायर साइड पर टैग कर सकती है ये देखो। सो सेम सेशन का ये स्नैपशॉट है, यहाँ पर देख सकते हो दस बजकर उन्नीस मिनट फिफ्टी फोर सेकेंड। तो हम आपको यहाँ पर एक्चुअली ये स्नैपशॉट दिखाते हैं कि ये स्नैपशॉट है, ये स्नैपशॉट है, बट इसके पीछे की जो स्टोरी है वो डिस्कस करते हैं। प्रीमियम ग्रुप में सिर्फ मैं स्नैपशॉट शेयर नहीं करता, पूरा प्लान लाइक पूरा ओवरऑल स्ट्रक्चर वहाँ समझाता हूँ कि ये एक पॉसिबिलिटी दिख रही है। और सो आपको ये स्नैपशॉट दिख रहा है, पर पीछे बहुत सारी स्टोरीज हमने वहाँ पर डिस्कस करी है कि क्या पैटर्न है, क्या अंडरस्टैंडिंग है, कौन सा मोटिव है, वो सब डिस्कस करा है। एनीवेज, सो ये जो सिनारियोज हैं यहाँ पर एग्जाम्पल देखो, जो आज का टॉपिक है, अगर हम उस हिसाब से देखें तो सिनारियोज वाइज यहाँ पर आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। अब तो एटलीस्ट आप आइडेंटिफाई कर सकते हो वन टू थ्री फोर फाइव, इसके बाद क्या आना चाहिए, इसकी करेक्शन आके ऊपर थोड़ी जाएंगे, राइट। सो इसके बाद हम जाएंगे यहाँ पर, उसके बाद आप देख सकते हो नेक्स्ट पीस आपका एबीसी करेक्शन। और अभी जो मार्केट आई थिंक ये पूरी की पूरी जो वेव है ये कंप्लीट करके लगभग शायद यहाँ कहीं ट्रेड कर रहा है मार्केट। ये I think ये उस टाइम का ग्रीन बॉक्स था जिसमें मार्केट ने ये एक्चुअली ऊपर जाके नीचे आया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, अगेन ये ग्रीन बॉक्स हमने 27 अगस्त को डिस्कस किया और आज ऊपर आया, उसके बाद नीचे आया, और यहाँ पर जो आज का ग्रीन बॉक्स देख रहे हो ये आज डिस्कस किया। Anyway, so that's the anticipation. So ये कंप्लीट साइकिल हो चुका है मार्केट का यहाँ पर, इसी वजह से इसकी जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो नेक्स्ट एंटिसिपेशन में हम इस तरह से इंडिकेट कर सकते हैं। चलिए, so that was the topic and that's the scenarios. I hope कि आपको इससे कुछ सीखने को मिला है। चलिए क्यूरीज आपके आंसर करते हैं related to the related to the topics. चलिए, सो पहला जो क्यूरी है वही काफ़ी बड़ा है। चलिए, सो सेशन स्टार्टेड तो देख लिया है। Sir I am beginner in struggling, Sir, I am beginner and struggling very much on Elliott Wave labeling. I have also done a few courses on Elliott Wave, but my confusion increased more. Uh, your understanding and clarity of the your understanding and clarity of impressed me a lot, but I cannot afford your training, so I did others. But please help me understanding the concept and the So I hope the question is visible to everybody. So beginner हैं, struggle कर रहे हैं Elliott Wave में and labeling में struggle कर रहे हैं, जो कि 99% traders करते हैं, confused होते हैं क्योंकि labeling is the such a complex subject. और मुझे लगता है कि जिस तरह से आ, बस बुक पे पढ़कर आप उसे लेबल करने की कोशिश करोगे तो स्ट्रगल वहाँ पर रहेगा, सब्जेक्टिविटी आपकी रिमूव नहीं होगी। नेक्स्ट बोल रहे हैं कि I have also done few courses on Elliott Wave but my confusion increased more. Course कर रहे हैं Elliott Wave पे, कंफ्यूजन फिर भी इंक्रीज हुआ है। Your understanding, मेरी क्लैरिटी के बारे में बात कर रहे हैं, तो thank you so much. I can not afford your training, मेरी ट्रेनिंग अफोर्ड नहीं कर सकते तो दूसरों की करी है, but please help me understanding the concept. तो जहाँ ट्रेनिंग करी है आप वहीं पर ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं सीधा, राइट। सो मुझे लगता है कि यहाँ पर जो सवाल आप ये पूछ रहे हैं, सो जो सिनारियोज हैं, if you have done training from somebody, so ये पूरा का पूरा क्वेश्चन यहाँ पे <laughs> Live Session में पोस्ट करने की बजाय पूरा का पूरा आप उन्हें भेज दीजिए और बोले कि ये ये मेरी इश्यूज आ रहे हैं, ये ये मेरे लाइक एंटिसिपेशन, आई होप कि वो इसे रिजॉल्व करें। क्योंकि मुझे जहाँ तक लगता है कि यहाँ पब्लिक वेबिनार में मैं आधे घंटे में कितना कवर कर लूँगा, right. So that's the case and that's the scenario. Now अगर आप सोच रहे हैं, अगर आप ये बोल रहे हैं कि आ, जो आप ये देख रहे हो, ये अगर ये देख के आपको ये लगता है कि ये सिर्फ आप Elliott Wave से अचीव कर सकते हो और आप, it's not about the affordability of a training और नॉट, आप क्या करोगे कि चार जगह ट्रेनिंग करोगे और उसके बाद भी आपको कंसेप्ट नहीं समझ में आएगा, और फिर उन चारों की जब आप कॉस्ट जोड़ोगे तो जो कॉस्ट ट्रेनिंग की है, क्योंकि मेरी ट्रेनिंग रिकॉर्डेड नहीं है, it's a live training, मैं बैठता हूँ आपके साथ लाइव वन टू वन में। सो, आपकी जो इश्यूज़ हैं, जो क्यूरीज है, वो रिजॉल्व मैं करता हूँ, तो उसकी वजह से there is a cost increase. But अगर आप चारों पांचों जो भी आपने ट्रेनिंग करी उसकी कॉस्ट एड ऑन कर दोगे तो भी उससे सस्ता पड़ता है। So I think that's the case. तो मुझे लगता है इस क्वेश्चन पे तो मैं आंसर खुद नहीं कर पाऊंगा directly, you better ask your mentor, right. Next है please paste Telegram link here. Uday, जो आपने सेशन ज्वाइन करा है ना, उसी टेलीग्राम की बात कर रहा हूँ जहाँ से आपको लिंक मिला है, सो, वही लिंक है। नेक्स्ट है आपका, अगर आप प्रीमियम ग्रुप की बात कर रहे हो तो वो तो आपको एनरोल करना पड़ेगा। नेक्स्ट है आपका, I want to learn the wave study but I fear to lose my edge on the market. अच्छा, I am doing good due to so many studies will create confusion, what to do. अगर आप अच्छा कर रहे हैं और आपको पैसा आपका बन रहा है तो फिर क्यों सीखने की ज़रूरत है, राइट। फिर तो मत सीखिए, कन्फ्यूजन क्यों होगा। But I think that's the case. So if something is making money for you, तो उसे इनिशियल फेज में चेंज ना करें, पहले उसमें एच पकड़ लें, उसमें अपनी स्टेबिलिटी बना लें। स्टेबिलिटी मतलब फाउंडेशन, एक कॉर्पस बना लें अपनी कैपिटल का। उसके बाद आपको लगे कि नहीं अब चलो मेरे को नॉलेज आप ऐड करना है, तो फिर आप कर सकते हैं उसको ऐसे utilise. As a matter of fact wave analysis आपकी कंफ्यूजन दूर करेगा जहां पर आपके अभी करंट में इश्यूज चल रहे हैं। So that's the case. Next है फर्स्ट वेव को कैसे आइडेंटिफाई करें। प्रीवियस जो स्ट्रक्चर है आ, वो जहाँ भी ख़त्म हुआ है, जैसे कि अभी जैसा हमने क्या डिस्कस किया वन टू थ्री फोर फाइव है ना, उसके बाद क्या ए बी सी करेक्शन, उसके बाद क्या, उसके बाद cycle restart. So first wave को आइडेंटिफाई कैसे करें, प्रीवियस जो स्ट्रक्चर कंप्लीट हुआ है उसके ऑरिजिन से जो निकलती हुई वेव है उसे ही फर्स्ट आप बोल सकते हैं, कोई इश्यूज उसमें आने वाले नहीं हैं। So I hope that answer your question, right. चलिए नेक्स्ट क्वेरी है आपका, देव आ, ऐसा भी हो, देव ऐसा भी तो हो सकता है कि देव ऐसा ऐसा भी तो हो सकता है मार्केट कंप्लीट होने के बाद आप ड्राइंग खुद बना देते हैं और बोलते हो कि बहुत हाई <laughs> बहुत हाई एक्यूरेसी है आपकी। I think अगर आप ऐसा मुझे यहाँ पर बोल रहे हैं और स्पेशली I think मुझे नहीं लगता कि मुझे कमेंट भी पड़ा है कि आप आई I think कि आप ही ने शायद वहाँ पे कमेंट कर रहा है, बट मुझे लगता है कि Live Session में अगर आप आके सीधा मुझे ये क्वेरी कर रहे हैं तो मैं इसे एज ए कॉम्प्लीमेंट ले सकता हूँ कि high accuracy and all that. तो थिंक अबाउट it, थोड़ा सा लॉजिकली सोचें आप। आपको अगर जैसे let's see, चलिए ऐसे ही आंसर करते हैं। सो, ये क्वेश्चन है कि ये यहाँ पे जो स्नैपशॉट आप देख रहे हो, क्योंकि देखो यहाँ पे मैं ड्राइंग्स है ना ऐसे ड्रॉ कर सकता हूँ, तो क्या हो कि आ, कि मार्केट हो गया हो और उसके बाद मैंने यहाँ पे ऐसे करके ऐसे ड्रॉ कर दिया हो और बोला कि इतना हाई एक्यूरेसी उतना हाई एक्यूरेसी। सो थोड़ा सा आप विचार करें कि पहली बात तो ये जो पब्लिक वेबिनार्स में मैंने जो चार्ट की एनालिसिस है वो रिसेंटली बंद करी है। मैं लगभग I think कई लोग तो कोविड के बाद आए हैं, बट मैं ये लगभग दो हज़ार सत्रह अठारह के आसपास पब्लिकली डिस्कस कर रहा हूँ। तो बहुत सारे पैटर्न्स एंड स्ट्रक्चर हमने पब्लिकली डिस्कस किए। उसके अलावा अगर आप सोच रहे हैं कि ये मैं खुद से बना देता हूँ तो आप ज़रा थिंक अबाउट करें कि ये जो है ये मेरा प्रीमियम ग्रुप है या ये मेरा प्राइवेट ग्रुप है। सो यहाँ पे मेंबर्स अभी बीस तीस के आसपास हैं, है ना। अब सपोज करें यहाँ पर मैं आकर जो ड्राइंग है वो खुद से ड्रॉ कर लेता हूँ, तो आप थिंक अबाउट कि इनके नज़र में वो कैसा होगा। सपोज करें ये लोगों का आज, ये आज का Live Session है जो हमने कंडक्ट किया, कितने बजे कंडक्ट किया, दस बजे पच्चीस सितंबर को, और यही दस बजे पच्चीस सितंबर का स्नैपशॉट है। तो आप सपोज करो अगर ये ड्राइंग्स मैंने खुद से करी होगी तो ये लोग तो पहली फुर्सत में भाग जाएंगे, <laughs> राइट। वो पहली फुर्सत में कहेंगे कि क्या बकवास आदमी है ये, राइट। तो थिंक अबाउट इट, थोड़ा सा लॉजिकली यहाँ पर सोचें आप। तो ये मेरे लिए ही शर्म की बात होगी कि मैं करूँगा कैसे, मैं इन लोगों को क्या नज़र मिला के अगला सेशन कैसे करूँगा अगर ये उन्हें मिलेगा ही नहीं वहाँ पर जो मैं यहाँ पर क्लेम कर रहा हूँ, राइट। सेकंड ये कि मुझे लगता है कि ये जो प्रीमियम ग्रुप है, मैं किसी को भी ऐसा नहीं बोलता कि सीधा दस महीने बारह महीने जो भी आपको प्लान लेना है वो लो। आपका ये ट्रायल अवेलेबल है, आप ट्रायल लो। जो यहाँ पे स्नैप्स दिख रहे हैं वो अगर आपको यहाँ नहीं दिखते हैं तो जस्ट कॉल मी कि आप ट्रायल लो, यार देव तुमने तो धोखा कर दिया, तुमने झूठ बोला, तुम जो स्नैप बताते हो वो लाइव में नहीं बताते, मुझे कॉल करो, आपका पूरा रिफंड मैं कर दूंगा, राइट। अब और क्या बोलूँ, <laughs> राइट। बट मुझे लगता है कि जो आपका क्यूरी है वो क्यूरी से कम कॉम्प्लीमेंट मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है कि एटलीस्ट मैं इस लेवल पर हूँ या फिर इस मेरी अंडरस्टैंडिंग आपको इतनी अच्छी लगी कि ये स्नैपशॉट्स को आप ये बोल रहे हो कि चलो ये होने के बाद आपने ड्रॉ किया, मुझे लगता है थैंक यू सो मच। <laughs> चलिए और क्या बोलूँ, बाकी अगर आप रेंट कर रहे हो या फिर ट्रोल कर रहे हो तो वो मैं नहीं जानता। So I try to spread positivity. Anyways, next query है आपका, sir Nifty analysis please. Nifty analysis हम रोज ही करते हैं। Consider Nitin joining the premium group, आपको वहाँ बहुत अच्छा एनालिसिस मिलेगा। As a matter of fact आज के लेवल्स अगर आप देखो Nifty में तो ये लेवल्स पे हमने डिस्कस करा। सो यहाँ से देखो सीधा लोअर सेल अपर साइड का जो रेजिस्टेंस है वो डिस्कस किया हुआ छः सौ से लेकर सात सौ चौदह। If you need this kind of update well in advance, consider joining the premium group. चलिए बहुत सारी क्यूरीज हैं, लेकिन अब मुझे लगता है कि एट थर्टी हमारा हो चुका है टाइमिंग। चलिए so thank you so much guys for joining the sessions. मैं आपको मिलता हूँ, सेशन खत्म होने का नोटिफिकेशन भी आ चुका है। So I will see you in the next live session. Thank you so much, bye bye.